नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हार्दिक हार्दिक स्वागत है हमारे Digi Seva यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश के 27 सितंबर 2022 के आदेश क्रमांक 206 के अनुसार समेकित छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश के सभी शासकीय एवं अशासकीय संस्थाओं में कक्षा 9 से 12 तक के अध्ययनरत छात्रों की आधार केवाईसी एवं प्रोफाइल अपडेशन करवाना अनिवार्य है, अन्यथा वे छात्रवृत्ति से वंचित हो सकते हैं। छात्रों द्वारा ये ई केवाईसी स्वयं ओटीपी के द्वारा, अगर उनके आधार से मोबाइल नंबर लिंक है, या फिर बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन द्वारा csc या एमपी ऑनलाइन या किसी कियोस्क सेंटर पे करवा सकते हैं। इस केवाईसी के कंप्लीट होने के बाद विद्यालय के शिक्षक या प्रचार द्वारा इस eKYC का सत्यापन करना होगा। केवाईसी के कंप्लीट करवाने से पहले छात्र को ध्यान देना होगा कि उसकी जो समग्र और आधार का डाटा सेम हो। हालांकि स्पेलिंग में माइनर जो अगर थोड़ी सी त्रुटि होगी तो वो स्वीकार की जा सकेगी, लेकिन फिर भी बेहतर होगा कि आप उसे पहले करेक्ट करवाएं, उसके बाद ही eKYC के लिए अप्लाई करवाएं। eKYC के उपरांत स्टूडेंट के प्रोफाइल का अपडेशन किया जाएगा, जिसके बाद ही छात्र के छात्रवृत्ति हेतु प्रोफाइल को लॉक करके छात्रवृत्ति स्वीकृत की जा सकेगी। तो दोस्तों, M Shiksha Portal पे eKYC किस प्रकार से करनी है हम इस वीडियो में देखेंगे। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि हमारे नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो का अपडेट आपको आसानी से मिल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको shiksha portal dot M P dot G O V dot I N ये पोर्टल ओपन करना है। राइट अपर साइड आप देखेंगे स्काई ब्लू कलर में ये बटन ई के वाई सी की ब्लिंक कर रही है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। आधार eKYC का पहला स्टेप यानी कि आपको मोबाइल नंबर सत्यापित करने वाला ये पेज मिलेगा। यहाँ पर आपको दो बार मोबाइल नंबर को फिल करना है, देन आपको कैप्चा को इंटर कर देना है और ओटीपी प्राप्त करे पे क्लिक कर देना है। अब जैसे कि हमने यहाँ पर मोबाइल नंबर इंटर कर दिया है, देन हमने कैप्चा को भी इंटर कर दिया। ओटीपी प्राप्त करें कि ग्रीन बटन है उस पर हम अब क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे मोबाइल पे ओटीपी चला जाता है। उस ओटीपी को हम यहाँ पर फिल करेंगे और सबमिट ओटीपी बटन पे क्लिक करेंगे। ओटीपी ना आने की स्थिति में आप दोबारा रिसेंड ओटीपी का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप जिस विद्यार्थी की या स्टूडेंट की आप केवाईसी करना चाहते हैं वहाँ पर उसकी 9 डिजिट की समग्र आईडी आप यहाँ फिल कर देंगे।
इस बॉक्स में हमें कैप्चा इंटर करके विद्यार्थी की जानकारी देखे पे क्लिक करना है। यहाँ पर विद्यार्थी का डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक, नेम, समग्र ID, father's name, DOB, gender, school, ये सारी चीज़ें दिखेंगे। आपको आधार ई के वाई सी करे पे क्लिक करना है। उसके बाद उस स्टूडेंट का आपको आधार दो बार यहाँ अगेन फिल करना होगा और ये डिक्लेरेशन है उस पर आपको टिक करना होगा। देन आपको ग्रीन बटन यानी कि ओटीपी द्वारा ई के वाई सी करे पे क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों हमने बायोमेट्रिक वाला ऑप्शन चूज़ किया था, उसके बावजूद ये ओटीपी वाले ऑप्शन पे चला गया था। हो सकता है वेबसाइट में कोई एरर आ रहा हो, तो आप देख सकते हैं हमने बायोमेट्रिक वाले ऑप्शन पे क्लिक किया था तो ये वाला पेज ओपन हो गया है। यहाँ पर हमारे जो आधार से लिंक मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी है, दोनों पे ओटीपी जा चुका है। उस ओटीपी को यहाँ पर हम इंटर करेंगे और इंटर करने के बाद हम सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों हमारे आधार लिंक मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो चुका है और हमने इंटर करके सबमिट बटन पे क्लिक किया। जैसे ही हम इस बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से प्रोफाइल फ़ोटो के साथ जो कि आधार वाली फ़ोटो है और आधार का डाटा और समग्र का डाटा स्टूडेंट का दिखाई देता है। आपको डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है और कंप्लीट ई के वाई सी पे क्लिक करना है तो आपकी ये ई के वाई सी कंप्लीट हो जाती है। दोबारा से जब आप इस ई के वाई सी का स्टेटस चेक करना हो तो आप वापस से सेम प्रोसेस अपनाएंगे और जब आप समग्र आईडी डालेंगे स्टूडेंट की तो आपको e K Y C completed pending for review at student का मैसेज मिलेगा। तो इस तरह से आप आसानी से किसी भी स्टूडेंट जो भी नाइन से ट्वेल्थ तक है, जिनके आधार में मोबाइल नंबर लिंक है, आप ई के वाई सी कर सकते हैं और उन स्टूडेंट के scholarship को रिसीव करने में आप हेल्प कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना मत भूलें। मैं फिर मिलता हूँ किसी नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।